कुरुंतियों के नाम पौलुस प्रेरित की दूसरी पत्री चौथा अध्याए इसलिए जब हम पर ऐसी दया हुई कि हमें यह सेवा मिली तो हम हियाव नहीं छोड़ते, परंतु हमने लज्जा के गुप्त कामों को त्याग दिया, और ना चतुराई से चलते, और ना परमेश के वचन में मिलावट करते हैं, परंतु सत्य को प्रगट करके परमेश्वर के सामने हर एक मनुष के विवेक में अपनी भलाई बैठाते हैं, परंतियदी हमारे सुसमचार पर परदा पड़ा है, तो यह नाश होने वालों ही के लिए पड़ा है, और उन अविश्वासियों के लिए जिनकी बुद्धी को इस संसार के ईश्वर ने अंधी कर दी है, ताकि मसी जो परमेश्वर का प्रतिरूप है, उसके तेजो मैसु समचार का प्रकाश उन पर न चमके, क्योंकि हम अपने को नहीं, परंतु मसी ईश्व को प्रचार करते हैं, की वह प्रभू है, और अपने विशय में यह कहते हैं, कि हम यिश्व के कारण तुम्हारे सेवक हैं, इसले कि परमेश्वर ही है, जिसने कहा कि अंधकार में से जोती चमके, और वही हमारे हिर्दियों में चमका, की परमेश्वर की महिमा की पहचान की जोती, यिश्व मसी के चेरे से प्रकाश मान परंतु हमारे पास यह धन मिट्टी के बर्तनों में रखा है कि यह असीम सामर्थ हमारी और से नहीं बरन परमेश्वर ही की और से ठैरे, हम चारों और से कलेश तो भोगते हैं पर संकट में नहीं पढ़ते, निरुपाय तो हैं पर निराश नहीं होते, सताय तो जाते हैं पर हम इश्यू की मृत्यू को अपनी देह में हर समय लिये फिरते हैं कि इश्यू का जीवन भी हमारी देह में प्रगट हो। कि मैंने विश्यू किया इसलिए मैं बोला। यदिपी हमारा बाहरी मनुशत्व नाश भी होता जाता है, तो भी हमारा भीत्री मनुशत्व दिन प्रति दिन नया होता जाता है। क्योंकि हमारा पल भर का हलका सा क्लेश हमारे लिए बहुत ही महत्व पूर्ण और अनंत महिमा उत्पन करता जाता है। और हम तो देखी वी वस्तों को नहीं, परन्तु अंदेखी वस्तों को देखते रहते हैं। क्योंकि देखी वी वस्तु में थोड़े ही दिन की हैं, परंतु अंदेखी वस्तु में सदा बनी रहती हैं।